नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका Effective Study YouTube चैनल पर आज हम जो है वो रहखेक समी करने यानि की linear equation को कैसे solve करते हैं यानि की इस प्रकार के x plus 3y is equal to this ये इसको हम कहते हैं linear equation तो इस प्रकार की equation को कैसे हल करते हैं इसमें x और y के हम कैसे मान निकालते हैं वो भी हम एक करिस्माई trick की मदद से एक ऐसी हमारे पास सांदार trick है जिसकी मदद से आप यूँ फटाफट चुटकियों में बेना किसी confusion के answer निकाल सकते हैं बेना किसी गलती के तो चली वीडियो की सुरुगात करते हैं सबसे पहले आपसे request करेंगे कि please like, share और subscribe आप जरूर कीजिए तो देखिए दोस्तों इस प्रकार की linear equation आपको दी जाती है exam में यहाँ पर 2 equation बनती है 1 and 2 अब यहाँ पर आपको x और y के मान निकालने हैं तो generally हम क्या करते हैं कि हम x या y दोनों में को हम दोनों में से किसी एक को बरावर कर लेते हैं जैसे अगर मैं इस equation को हल करूँ अपने पुराने traditional method से तो हम क्या करते हैं यहाँ पर x के साथ किसका गुणा है किसी संख्या का नहीं मतलब 1 का गुणा है और यहाँ x के साथ 2 का गुणा है तो यदि मैं इसमें 2 का और इसमें 1 का गुणा कर दूँ इस नीची के equation में 1 का और इसमें 2 का गुणा कर दूँ तो दोनों में x के पद जो है वो बरावर हो जाएंगे और फिर मैं इनको घटा कर जो है वो solve कर लूँगा और y का मान निकलाएगा और y का मान हम किसी भी equation में रखेंगे तो x का मान निकलाता है जनरली हम ऐसी करती है सबको पता है अब यहाँ पर हमारी trick क्या है तो वो हम उसकी बात करेंगे देखो दोस्तों trick है हमारी अगर आपको x का मान निकलना है तो आपको एक फंडा बता है हम पर क्या है इस प्रकार से आप घुमाते विए आपको ऐसे ले जानी है value यानि कि 5 का y के साथ किसका गुणा है 5 का है तो इस 5 का गुणा करना है आपको 6 के साथ इस प्रकार से ठीक है और फिर आपको 3 का गुणा करना है 8 के साथ ठीक है तो 5 का गुणा आप 6 के साथ करेंगे उसमें से घटाएंगे तीन और आठ का गुणा तो देखी करके देखते हैं X के लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले X वाला जो पद है ना इसको तो छुपा लो इसको क्या करो इसको हाइड कर लो फिर आप यहां पर R लगाईए तो R क्या हुआ 5 गुड़ित 6 है यानि कि 5 गुड़ित 6 हुआ माइनस अब यहां पर माइनस करेंगे घटाएंगे क्या आया फिर इसके बाद त्याठ 24 क्लियर है ना 5 गुड़ित 6 माइनस त्याठ 24 बटे अब क्या हैगा अलफा आएगा तो अब बरावर की दूसरी तरफ जो अचर रासियां है इनको छुपा लीजिए इनको हाइड कर लीजिए ठीक ना और इसके बाद अलफा लगाईए आप यहां पर इस तरह से ठीक ना तो यहां पर अगर हम अलफा लगाएंगे तो पांदुनी 10 माइनस x के साथ किसका गुणा है किसी का नहीं है मतलब एक का है तो एक तिया 3 तो पांदुनी 10 माइनस एक तिया 3 इस प्रकार हमको सॉल्व करना है तो 30 में से 24 गया 6 और 10 में से 3 गया 7 x का माना गया आप चाहें तो डारेक्ट भी कर सकते हैं मौकिक आप मल्टिप्लाइ करके और डारेक्ट घटा दीजिए तो आपका पहले ही स्टेप में 6 वटा साथ यहां पर आंसर निकल आ सकता था अब देखिए हमको y का मान निकालना है तो y के मान के लिए क्या करेंगे y के लिए हम फिर से देखें अब यहां पर अलफा बटा अलफा लगाना है लेकिन अब यह अलफा उपर वाला कहां लगेगा कि अगर हमको y की वैल्यू निकालनी है जैसे हमको x की वैल्यू निकालनी थे तो x वाले पद हमने हाइड कर दिये और बांकी के साथ हमने आर लगाया y के लिए हमको y का निका ठीक ना इस तरह से तो X के साथ क्या है एक दो है और इधर आठ और छे है ठीक ना इनके साथ अलफा लगाना ऐसे आपको तो यहां से देखिए आठ दुनी 16 16 माइनस कितना आ जागा एक छंकी 6 आठ दुनी 16 माइनस एक छंकी 6 आप इधर से समझ सकते हैं किकर ना बटे अब नीचे की वैलू आप चाहे बली मत निकालो क्योंकि उसके लिए हम फिर से अच्छा रास्नियों को छुपा कर ही इन दौनों का मल्डिप्लाय करते हैं तो जो X में बटे में आया था वही यहां भी बटे में आयगा यानि कि 7 आ जागा तो 16 में से 6 गया 10 बटा 7 तो X का मांद 6 बटा 7 Y का मांद 10 बटा 7 देखो सारी चीज़ें समझ नहीं कियें दोस्तों अगर आप समझ लोगे तो आपको बिलकुल अच्छे से चीज़ें समझ मां बटे में वही साथ आईगा आपको करना ये है कि X के लिए आर बटा alpha करना है तो आर बटा alpha ठीक ना पर अगला करते हैं हम तो उससे आपको सारी चीज़ें और एक्दम crystal के लियर हो जाएंगे तो X के लिए वही आर बटा alpha निका लिए और Y के लिए alpha बटा alpha निका लिए simple त तो फिर से वही आर बटा अलफा वाई के साथ कुछ नहीं है तो मतलब माइनस का एक है तो एक पंजे पांच लेकिन माइनस का अब इसके बाद घटाती है दो तिया छे बटी में क्या आएगा अचा रासियों को छुपा लीजिए और इनके लिए अलफा लगाईए तो एक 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 माइनस का और उसके बाद माइनस दो दुनी चार ठीक ना तो यह गया माइनस का ग्यारा बटा माइनस का पांच अर्थाद ग्यारा बटा पांच माइनस से माइनस कर जाएगे ना दोस्तों तो क्या जाएगा अपने पास अंसर ग्यारा बटा पांच निकल गया ज ठीक है न और बटे में तो फिर से वही 5 ही आएगा तो यह क्या हो गया माइनस का 7 बटा माइनस 5 यानि कि माइनस माइनस कर जाएगा 7 बटा 5 तो X का और Y का मान हम बड़ी ही आसानी से और इस तरीके से निकाल सकते हैं होप सो आपको यह तरीका पसंद आया हुगा आपके पास पुराना मेथड है आप इससे प्रेटेस कीजिए करना यह है आपको प्रेटेस करनी है उससे सारा कन्फीजन खतम हो जाएगा और उसके बाद आप विदिन सेकंड जो है वो आंसर निकाल सकते हैं दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक जरूर करें दोस्तों के साथ जतना हो से कि उतना सेर कर दीजिए वाटसेप पर फेस्बुक पर यार प्लीज रिक्वेस्ट है कि हमारा जो चैनल है वो थोड़ा सा उस पर व्यूस कम आ रहे हैं क्योंकि हम कंटेंट अब जो है वो इंट्रेस्ट नहीं ले रहे हैं या सेर नहीं कर रहे हैं तो ऐसा ना कीजिए सेर जाधा से जाधा कीजिए और चैनल पर पहली बारे तो सब्सक्राइब करके जो है वो बेल आइकोन को क्लिक जरू कर लेंगे तो गुडबाई जैहिंद जै भारट